आज मैं बना रही हूँ एक पनीर का स्टार्टर जो बहुत ही स्वादिश्ट होता है और यह हर घर में एवर्ग्रीन रहेगा अगर अप एक बार इससे बना लीजे तो हर कोई इससे बार-बार खाना चाहेगा हेलो फ्रेंज्ट वेलकम तु मैं चानल खान पान और पक्वान तो चलिए शुरू करते हैं पनीर साटे इसके लिए मैंने लिया है दो सौ ग्राम पनीर जिसे मैंने बहुत बड़े-बड़े टुकडों में काट लिये है इसे डाल देते है एक बावल में अब इसमें डाल देत हैं दो चम्मच लेशन अत्रक का पेस्ट जिंजर गालिक पेस्ट एक चम्मच रेड चिली पाउडर मैंने या कश्मीरी रेड चिली पाउडर यूज किया है जो कलर तो बहुत अच्छा देता है और तीखा जरा कम रहता है यह है आधा चम्मच ग्राश पेपर यह साल्ट अ और वान स्पून यह डाल रही हूं है रेड चिली सास अब इसे बहुत ही हलके हातों से मिक्स कर देंगे बिल्कुल रेस्टरॉन स्टाइल पनीर साथे तयार हो जाएगा देखिए अभी क्या शांदार कलर दिखने लगा है और बड़े-बड़े टुकडों में मैंने काट ल देंगे और हाफ एनार के लिए आधे गंटे के लिए से छोड़ देंगे मारिनेट होने के लिए चलिए तब तक स्लरी तयार कर लें जिसमें डिप करके हम इस पनीर को फ्राइ करेंगे अब एक ग्लास में हम ले लेंगे चार चमच मैदा एक चमच कॉन फ्लोर थोड़ा सा नमक और ले लेंगे आधा कप पानी इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए फ्लोई कंसिस्टेंसी यह तयार है अब हो गए है आदे गंटे यह बिल्कुल मैरीनेट होके रड़ी है तो चलिए इसे स्खीवर्स में लगा देते हैं मैंने लिए तोटटपीक जानेhr से क्या होता है कि इसे सजाना भी बहुत आसान रहता है और आप जैसे बिचाहें वैसे सेट कर सकते हैं मैं सिर्फ उपर एक एक प्याज और शिम्ला मिच लगा रही हूँ अब और भी लगा सकते हैं यह देखिए यह बिल्कुल तयार हो गया है चले अब इसे फ्राई कर लेते हैं आप चाहे तो एक बड़ी से कढ़ाई में डालकर पनी को डीप फ्राई भी कर सकते हैं अब क्या करेंगे एक पर चेक कर लेते हैं कि तेल गरम है कि नहीं इसमें डालते हैं और यह उपर आ गया यानि कि तेल अब गरम हो चुका है इसमें हम आराम से फ्राई कर सकते हैं अब एक एक पनीर को ले करके इसमें डिप करेंगे अच्छे से डिप करना है और इसे फ्राइ करेंगे यहां से रख देंगे अब इसे निकाल लेते हैं इसे निकाल लेंगे किचन टावल्स में अब नेक्स्ट बैच भी फ्राइ कर लेते हैं अब उसी पैन में उयल कम कर देंगे और लेसन डाल देंगे आठ दस लेसन असल में पनीर साथे जो होता है वह बहुत माइल्ड तीखा बहुत ज्यादा तीखा नहीं होता अगर आपको फिर भी अगर ज्यादा तीखा पसंद हो तो आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं देखें प्यार्स कुछ इस तरह से भुन गया है तो इसमें डाल देते हैं एक चम्मच सोया सॉस लेम को मीडियम रखेंगे लेसन का पेस्ट थोड़ी सी लाल मिल्च आपके स्वाद के नुसार आप खाना चाहें तो लाल मिल्च असल में यह बहुत तीखा नहीं बनता है लेक रेड फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मैं फूड कलर नहीं डालती हूं लेकिन आप चाहें तो डाल सकते हैं इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है विल्कुल रेस्टॉरान स्टाइल बन रहा है साटे आप एक पर बनाएंगे तो आपको बार बनाना पड़ जाएगा आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा यह अब मैं डाल दे रही हूं रेड चिली सॉस बोड़ा सेस्ट में डालेंगे पेपा पाउडर नमक स्वाथ की अनुसार डाल लीजिए और आप डाल लेंगे सेजवान सॉस एक दू मिनिट हो जाए जब इसे बुंते-बुंते तो डाल देते हैं एक कप पाणी आप चाहे तो यहाँ पर आधी चमश चीनी डाल सकते हैं या आधी चमश हनी का भी प्रयोप कर सकते हैं क्योंकि यह थोड़ा स्वीटिश साइड में जाधा होता है थोड़ा मीठा होता अब यह अच्छे से बनने लग गया है यह देखें तो इसमें हम डाल देंगे इसमें है कॉण्फ्लोर दो चम्मच और पानी दो चम्मच इसमें मैं डाल देती हूं इसलरी जो मैरिनेट किया था वो मसाला बच गया है उसे भी सी में डाल लेते हैं हाँ यह हो गए आप 4-5 मिन अब हो गए इसको पक के 2-3 मिनट अब इसे ओफ कर देते हैं और इसकी प्लेटिंग कर देते हैं को आप स्प्रिंग ओनियंस अच्छे से गानिश कर दीजिए तो हो गया पनीर साथे बिलकुल तयार अब यह सॉस इस पर डाल दीजिए यह बिलकुल तयार है इसे गानिश कर लीजिए स्प्रिंग ओनियन से पनीर साथे बिलकुल तयार है यह देखिए यमी अगर आपको पनीर साथे की यह रिसेपी पसंद आई हो तो अपने घर में से जरूर बनाईए हर कोई बार बार इसे खाना चाहेगा और इस रिसेपी को शेर और लाइक जरूर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए मैं आऊंगी फिर अगली बार एक नई रिसेपी के साथ